नमस्कार कमॉर्टी आउट्रूप में आपका स्वागत है इसलिए एक हफ्ते की बात करें तो कमॉर्टी मार्केट में काफी हर्चल भरा ठाइम था जिसमसे हमने फैट की मीट के बाद देखा मार्केट में एक सोने चांदी में एक जबर्दस किरावट लगाते हुए उसी रफ्तार से मार्केट में गिरावट भी भरते हुए दिखाएगी और 5.5% की गिरावट हमने चांदी में देखी एनर्जी मार्केट का भी कुछ ऐसा ही हल था जहां हमने देखा जियो पॉलिटिकल टेंशन की वज़े से सप्लाई बादिता की वज़े से क्रूड में त चलते एक पोलार वाटेक्स भी क्रेट हो रहा है और शॉर्ट क्रूज के चलते साड़े 18% की सबसे बड़ी तेजी अब तक की हमने नैचल गैस में आते हुए देखी जो प्राइजेस में 356 के ओपर प्लोज दिखा रहा है जनवरी से अभी तक या पूरे जनवरी मंत की बा प्राइजेस को सपोर्ट भी मिल रहा था इन्वेंटेस लोई डेवल पे है आउटपूट में कट ओती है जो प्राइजेस को सपोर्ट भी कर रहे थे बट हायर साइड क्या पूनी की वजह से कॉपर में 0.5% की गिरावट जिंक स्टेबल था निकल में 5% की गिरावट लैट स्टेबल था ऐलुमिनियम में हमने देखा आउटपूट कटोती के चलते कम से कम 0.5% की तेजी बनी अगले अपते की बात करें तो सोन्य और चांदी में जबरदस गिरावट के बावजुद हमें लगता है जिस दंग से जियो पॉलिटिकल टेंशन आराइज है ये करिना कह 500 के करीब गोल्ड लिया जा सकता है वहीं अगर चांदी की बात करें तो साथ हजार से लेकर 63500 के बीच में चांदी में टेड करना उचीत रहेगा लोग लेवल पर माइंग वापस लोटी भी रिखाई देगी कुरूट टेक्निकली ओवरबाट जरूर है बट 90 डॉलर का ले नैचल कैस्ट में पोलार वर्टेक्स के चलते प्राइजस 370 का लेवल दिखा सकते हैं बर सस्टेनिबल थोड़े डाउटफूल है बेस मेटल के अंदर अभी भी तेजी का रूख है कॉपा 730 पे लिया जा सकता है 750 के लिए जिंग ज्यादा स्टॉंग दिखाई दे रहा है दाइसों के टार्गेट के लिए धन्यवाद